मौलाना अज़ाद नेशनल उर्दू युनिवर्सिटी के इस तालिमी निशिस्ट में माई डॉक्टर परवीन जहान आप सब का खेर मक्दम करती हूँ आज हम BAC सालिदूम के मौजू DNA का दोहराना यानी DNA रेप्लिकेशन का तफसिल से जाइजा लेंगे हर जिन्दे अच्साम की खुसूसियत होती है उसकी पाइदाईश और नशोनुमा के अमल से एक खल्वी अच्साम जैसे के बैक्टिरिया में पाइदाश का अमल Binary Vision के जरीए होता है और कसीर खल्वी अच्साम की तरखी और मरमत में भी खल्वी तकसीम का अमल आता है इसी तरह एक खल्वी बैक्टिरिया जैसे अच्साम हो या कसीर खल्वी इनसान हो खल्यों की तक्सीम जरूरी है और इस अमल के पहले DNA जो के जीनियाती माददा है उसका दोहराना लाजमी हो जाता है क्योंके सेल डिविजन के दोरान डूपलिकेट हुआ DNA दोनों दुखतर सेल्स में तक्सीम होता है इस मेकैनिजम के बारे में बहस करने से पहले हम एक बार DNA के साखत के बारे में साबिखा निशिस्ट में जो सीखा था उसको मुक्तसरन दोहरा ले डियोक्सी राइबो नूकलिक असिड एक नूकलिक असिड या नवाती तुर्शा है जिसमें डियोक्सी राइबोस, शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉसफेट ग्रूप जैसे मुरक्कबात होते हैं जो मिलकर नूकलिक असिड बनाते हैं, कई नूकलिक असिड जूड कर पॉलिकलिक असिड बनती है हम ये भी जानते हैं कि हर मरतबा थाइमिन बेस अडिनाइन से और साइटोसीन गौनेन से जोडी बनाता है जिनें हमें कॉम्पलिमेंटरी बेसिस कहते हैं नूकलिक अटाइट चेंड के दो इक्तिताम यानि एंड्स होते हैं एक को 3'N और दूसरे को 5'N कहते हैं इस इक्तिला की बुनियाद पेंटो शुगर है एक DNA स्टाइड का डायरेक्शन 5' से 3' होता है और उसके मुखाबिल स्टाइड का डायरेक्शन 3' से 5' होता है जीनियादी माददा DNA आम तवर पे प्रोकेरियोर्स में खलियों में और यूकेरियोर्स में मरकज यानि नूकलियस के अंदर कॉम्पैक्ट साप आया जाता है रेप्लिकेशन के दावरान ये खुलता है यानि रिलाक्स होता है ताके कॉपींग का अमल अन्जाम हो यूकेरियोर्स में DNA का दोहराने का अमल सेल साइकिल के सिंतसिस मरहले में होता है जिसको हम S-Phase of Cell Cycle भी कहते है सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन अमल की मिकानियत की आसान फहमी के लिए हम इसको कई एक मरहलों में दरजा बंद कर सकते है DNA रेप्लिकेशन की तैयारी का पहला अमल है रेप्लिकेशन फोर की तश्कील DNA रेप्लिकेशन अमल के शुरुआत में DNA डबल हेलिकल स्ट्रक्चर के दोने रेशे हेलिकेज एंजाइम के मदज से अलग होकर दो सिंगल स्टांड़्स बनते हैं या बनाते हैं सिंगल स्टैंट्स बनने के लिए नाइट्रोजनस बेसेस के दर्मियान जो कमजोर हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं वो इस एंजाइम के जरीए तूटते हैं और पॉलियन नुक्लियोटाइड जन्जीर को अलाहिदा कर देते हैं, हम इसको अन्जिपिंग अफ डियनने कहत हैं, जहां से स्टैंट्स अलाहिदा होते हैं, वहां अंग्रेजी हर्फ Y के शकल में दो शाखा बनता है, जिसको रेप्लिकेशन फोर्क कहते हैं, इस रेप्लिकेशन फोर्क के डियनने सिंगल स्टैंट्स नए बनने वाले रेशों के लिए सांचे का काम अन्जाम देते हैं हम ये जानते हैं कि DNA double helix के दोनों रेशों का direction opposite होता है, जिसको हम anti-parallel भी कहते हैं, अगर एक रेशे का direction 5' से 3' होता, उसके मुखाबिल रेशे का direction क्या होता है? वो 3' to 5' होता है, 5' में phosphate group और 3' में hydroxyl group पाए जाते हैं, DNA replication सिम्ती है, जो कि हमेशा 5' से 3' direction में ही हो सकता है, क्योंकि DNA polymerized enzymes, DNA replication के दवरान 5' से 3' के direction में ही गूम सकते हैं, इस वजह से जो template strand 3' to 5' होता है, उसके मुखाबिल replication मुसलसिल यानि continuous होता है, और दूसरे template जो 5' से 3' का है, उसके मुखाबिल replication टुकडो में होता है, यानि discontinuous. जो strand मुसलसिल replicate होता है, उसको हम leading strand कहते हैं, और जो discontinuous यानि टुकडो में होता है, उसे हम lagging strand कहते हैं. बहरेहाल, DNA का दोहराने का अमल, replication fork में दोनों ही strands के मुखाबिल होता है, एक में continuously, दूसरे में discontinuously, इसी लिए इसको bi-directional replication कहते हैं. DNA replication का दूसरा मरहला है, replication का आगाज, जिसमें पहले primer binding होता है. DNA replication fork बनने के बाद, अलाहिदा हुआ, सिंगल रेशों का दुबारा जुनने से, रोकने के लिए single standard binding proteins इन रेशों से जुड़ जाते हैं. अलाहिदा हुए, इन DNA, सिंगल stand के 3'NK मुखाबिल, मक्सूस जगा जहां से replication process शुरू होता है, वहाँ RNA primer, complementary base pairing के अमल से, DNA के मुखाबिल जुड़ जाता है. इस point को हम origin of replication भी कहते हैं. RNA primer एक छोटा सा ribonucleic acid का टुकड़ा होता है, जो DNA के उस इलाखे से यानि उस region से complementary करता है, जहां से replication का आगाज होता है. प्राइमेज एंजाइम आइरन ने प्राइमर को बनाती है. नए DNA molecule को बढ़ाने में, DNA polymerized enzymes यानि खामिर अहम हिस्सा लेते हैं. इन enzymes को polymerizes इसलिए कहते हैं, क्योंकि ये nucleotide polymerization यानि एक nucleotide unit को दूसरे nucleotide unit से जोडने के अमल में हिस्सा लेते हैं. जैसे कि पुराने DNA ratio के nucleotide की तरतीब के मताबिख, जिसको template या सांचा भी कहा जा सकता है, ये enzyme RNA primer से नए nucleotide को जोड़ती है, इस तरह नए ratio बढ़ते हैं, जिसको हम DNA elongation का अमल कहते हैं. ये अमल 5' to 3' direction में ही हो सकता है. DNA template जो 3' से 5' का होता है, उसके मुखाबिल continuously नए आरेशा बनता है, जो leading strand कहलाता है. और 5' to 3' template के मुखाबिल कई RNA primers, चन्द nucleotide के फासले से template के मुखाबिल कई जगा जुड़ जाते हैं, और हर RNA primer को DNA polymerase, नए nucleotide को 5' से 3' के सिम्त में जोड़ देती है. इन मिले जुले RNA और DNA के टुकडों को उकजाकी fragments कहा जाता है, और इस रेशे को जिसमें उकजाकी fragments पाए जाते हैं, हम उसे lagging strand कहते हैं. एक बार जब continuous और discontinuous रेशे बन जाते हैं, तो exonuclease enzyme RNA primers को निकाल देता है. हर उकजाकी fragment से जुड़ा हुआ RNA primer तहलील यानि digest होकर उसके जगा template के तहत मुनासिब DNA nucleotide से तबदील हो जाता है. DNA lygase enzyme उकजाकी fragments को जोड़ कर एक मुसलसिल रेशे में बदल देती है. दूसरे exonucleases नए रेशों को proof reading करते हैं. proof reading के दावरान अगर गलत basis पहचाने जाते हैं, तो वो exonucleases के अमल के तहत निकाले दिये जाते हैं, और उसके जगा सही या correct nucleotide से replace कर देते हैं. इस तरह एक DNA molecule दो में दोहराए जाता है, जिसमें एक पुराना और एक नया रेशा होता है, जिसको हम semi-conservative replication कहते हैं. इस अमल से जीनियाती मालुमात एक नसल के खलियों से दूसरे नसल तक बाहिफाज़त मुन्तखिल होता है. मेरा पहला सवाल है, DNA replication के पेश करदा models कितने हैं और कौन से हैं? मेरा दूसरा सवाल है, मिजलसन और स्टाल ने अपने तजरुबे में किन खलियों का इस्तेमाल किया? और तीसरा सवाल है, DNA replication के अमल में कौन से enzymes हिस्सा लेते हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप इस lesson से इस्तिफादा किया होगा. मजीद मालुमात के लिए आप इस पते पर राप्टा कर सकते हैं. अगली निशिस्ट में हम किसी दूसरे मौज़ू पे बात करेंगे. तब तक के लिए इजाज़त देजिए. आदाब आदाएगागागागागागागे. लगली आप इससाओत देज़ इसे अबदाभगे इस लिए देश्स्ट पर चुड़वागागे. झाली निए मौज़वागागागे. तब तब पारेंगे. झाल झाल